सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ शानदार होंगे। आज हमारी जो क्लास होने वाली है वो एक क्लास 11th की पोएम है childhood, उसके ऊपर होने वाली है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को without waste of any time. Dear students, आज जो हम पढ़ने वाले हैं childhood, जो क्लास 11th की एक पोएम है, ठीक है, इसको डिस्कस करते हैं लाइन बाय लाइन, ठीक है। तो मैं आपको बताऊं सबसे बड़ी बात कि इसको लिखा किसने है। सबसे पहले तो मार्कस नेटन, ठीक है, नाम याद रखिएगा, पूछा जा सकता है, इन्होंने लिखा है। और इन्होंने, अ, एक्चुअली इस पोएम में बताने का प्रयास ये कर रहे हैं वो कि जो बच्चा है ना, मतलब मैं जो मेरा जो childhood है ना, वो कब चला गया मुझे पता ही नहीं चला और मैं बड़ा हो गया, ठीक है। तो बस यही चीजें वो पूरी पोएम में बताने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। तो चलिए लाइन बाय लाइन देखते हैं क्या क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं। तो सबसे पहला स्टेंजा में बोलते हैं why did my childhood go, मेरा, अ, जो childhood है वो कब चला गया, ये पूछ रहे हैं क्वेश्चन, ठीक है, कि मेरा childhood कब चला गया, कब चला गया मेरा childhood. तो यहाँ पे फिर बोलते हैं was it the day I ceased to be 11, तब चला गया था, लग, अ, उस दिन चला गया था जब मैं क्या हो गया था, 11 साल का हो गया था, ठीक है। कीज्ड मतलब होता है कम टू एन एंड, ठीक है। जब मैं इलेवन, अ, 11 साल का पूरा हो गया था तब मेरा बचपन जो है, childhood जो है वो चला गया था क्या, या फिर वो वह समय था जब I release that hell and heaven, जब मुझे पता चला कि यहाँ पे हेल और हेवन नाम का कोई भी जगह नहीं होती। हेल मतलब, हेल मतलब होता है नर्क और हेवन मतलब होता है स्वर्ग। तो इनको जब ये पता चला कि स्वर्ग और, अ, नर्क नाम की कोई जगह नहीं होती है, ज्योग्राफी में कहीं भी ये जगह नहीं पाई जाती है, तो तब तो मेरा बचपन नहीं चला गया, ठीक है। And therefore could not be was the, was that the day, ठीक है, वह कौन सा दिन था जब मेरा childhood चला गया, ठीक है। तो यहाँ पर पोएट देखिए पूरी जो 5 लाइनें हैं, 6 लाइनें, उसमें केवल यही बताने की कोशिश कर रहे हैं। पहली लाइन में वो बोलते हैं कि मेरा जो बचपन है, childhood है, वो कब चला गया मुझे पता ही नहीं चला। तो कब चला गया क्वेश्चन कर रहे हैं। अब यहाँ पे वो आंसर भी कर रहे हैं कि तब तो नहीं चला गया था, उस दिन तो नहीं चला गया था जब मैं 11 साल का पूरा हो गया था, या फिर उस समय तो नहीं चला गया था जब मैं, मुझे ये पता, मुझे ये जानकारी मिली कि हेवन और हेल नाम की कोई भी चीज ज्योग्राफी में नहीं एग्जिस्ट करती, नहीं है, कहीं भी ज्योग्राफी में नहीं मिलती, ठीक है। तो वह कौन सा दिन था, वो कौन सा दिन था जब मेरा childhood चला गया, वाज the day, वो कौन सा दिन था, अब इनको ये पता नहीं है, ठीक है। तो dear student, first chapter, uh, first stanza में पोएम, अ, पोएट जो है इस तरह से बात कर रहे हैं। कीज्ड याद रखिए, कीज्ड मतलब होता है कम टू एन एंड, ठीक है। अब हम चलते हैं स्टेंजा नंबर 2 पे और इस पे बात करते हैं पोएट क्या कह रहे हैं, ठीक है, एक्चुअल में पोएट क्या कह रहे हैं। सो डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पे when did my childhood go, फिर से ये बोलते हैं कि मेरा बचपन कब चला गया, ठीक है। अब ये फिर से आंसर करेंगे, what Is what it the time, उस समय चला गया था क्या जब I realise that adult were not all they seem to be, जब उनको ये पता चला कि जो एडल्ट होते हैं ना वह कुछ और, अ, होते हैं, कहते कुछ और हैं, करते कुछ और हैं, ठीक है। जब इस चीज का मुझे पता चला तब तो मेरा बचपन नहीं चला गया। मतलब जैसे एडल्ट होते हैं ना कि बच्चों बड़ों से अच्छे से बात करना चाहिए, सबसे प्यार से रहना चाहिए, लेकिन वो स्वयं नहीं रहते हैं, लेकिन दूसरे को कहते हैं, ठीक है। तो जब इन चीज, इस चीज का पता चला हमारे पोएट को, तब तो इनका जो, अ, childhood है तब तो नहीं चला गया। और या फिर एक और लाइन ये बोलते हैं, they talk to love and priest of love, ठीक है, but did not act so lovingly, ठीक है। तो ये बोलते हैं कि जो बात करते हैं ना एडल्ट लोग जो है ना, वो बात करते हैं किसकी, प्यार की, और उपदेश देते हैं प्यार का, ठीक है, कि मतलब सबसे प्यार से रहो, ठीक है, और हमेशा प्यार से बोलो, प्यार का ही उपदेश देते हैं, लेकिन वो जो ये प्यार वाला जो एक्ट है ना वो स्वयं नहीं करते, वो लेकिन हमको सिखाते हैं कि प्यार से बोला करो, ठीक है। तो जब इस चीज का रियलाइजमेंट हमारे जो राइटर हैं, ठीक है, मार्कस नेटन, इनको जब हो गया, तब तो ऐस, वो दिन तो नहीं था कि जब इनका जो है बचपन जो है चला गया, उस दिन तो बचपन इनका नहीं चला गया था। तो ये पोएट हमारे बोलते हैं, ठीक है डियर स्टूडेंट्स। तो समझ में आया होगा। यहाँ पे जो दूसरी लाइन है वो पोएट ये बोल रहे हैं, हमारे पोएट ये बोल रहे हैं कि बचपन कब चला गया, ठीक है, when did my childhood go, बचपन मेरा कब चला गया, तब तो नहीं चला गया जब मैं, मुझे रियलाइज हो गया कि जो बड़े लोग होते हैं, एडल्ट होते हैं, वो कहते कुछ और हैं, करते कुछ और हैं, ठीक है, प्यार का उपदेश देते हैं लेकिन प्यार से स्वयं नहीं रहते हैं। तब तो ज-, इस चीज़ का जब मुझे महसूस हुआ तब तो मेरा बचपन नहीं चला गया, ठीक है, ऐसा पॉइंट बोलते हैं। फिर स्टेंजा नंबर तीसरे पे क्या बोलते हैं, when did my childhood go, मेरा बचपन कब चला गया, मतलब हमारे पोएट को अभी भी नहीं पता चला कि मेरा बचपन कब चला गया। फिर ये क्या बोलते हैं, ये बोलते हैं was it was when, uh, when I found my mind was really mine, ठीक है, या फिर मुझे तब जब मुझे ये एहसास हो गया कि जो मेरा माइंड है ना वो मेरा ही माइंड है, इस चीज को जब वो जान गए, ठीक है, जब वह दिन था जब मुझे पता चला कि मेरा माइंड का जो यूज है करके, अ, मतलब, अ, जो मेरा जो दिमाग है ना, दिमाग मेरा, उसको मैं क्या करता हूँ, अपने कंट्रोल में कर सकता हूँ, ठीक है। I found my mind was really mine, मतलब मेरा जो माइंड है ना वो मेरा ही है। जब ये मुझे पता चला तब तो मेरा बचपन नहीं चला, बच-, जो मेरा childhood है तब तो नहीं चला गया। To use whichever way I choose, जो मैं करना चाहूँ अपने माइंड के अनुसार, ठीक है, जो मैं करना चाहूँ, जो मेरा माइंड का जो मैं यूज है जिस प्रकार से करना चाहूँ, जिस चीज को चाहूँ वो करने लगे उनका माइंड, ठीक है। जैसे मान लीजिए आपको पानी पीना है तो आप पानी जाके पी लीजिए, ठीक है। अब जब एक बच्चा होता है तो वो क्या, उसको प्यास लगी तो रोने लगेगा, तो उसको पानी ला के दो। अब उसको उस ये समझ नहीं है कि कैसे क्या किया जाए या खुद पी ले या कुछ ऐसा कुछ ऐसा, समझ रहे हैं? तो यहाँ पर जो बच मतलब इनको पोएट ये बोलते हैं कि मेरा बचपन कब चला गया, जब ऐसा तो नहीं कि जब मैं आ, क्या हुआ मुझे पता चला कि जो मेरा माइंड है वो मेरा ही माइंड है, मतलब मैं अपने दिमाग के अनुसार काम करने लगा और अपने चीज़ों का चयन खुद करने लगा, तब तो ऐसा नहीं हो गया कि मेरा childhood उस समय तो नहीं चला गया। फिर पोएट बोलते हैं producing thought that were not those of other people but my own and my mine alone, ठीक है। या फिर तब तो नहीं चला गया कि जब मेरे दिमाग में स्वयं के थॉट आने लगे, मैं दूसरे की हेल्प नहीं लेता था, मैं अपने ही माइंड के जो मुझे थॉट प्रोवाइड होते थे, जो मुझे जानकारी मिलती थी, उसके अनुसार मैं क्या करता था, वर्क करता था। तब तो मेरा जो कहना चाहिए जो वो है वो तब तो नहीं चला गया, ठीक है। अ, मतलब childhood तब तो नहीं निकल गया, ठीक है। मतलब जो मैं थॉट लेने लगा, जब मैं थॉट्स को क्या करने लगा, अम, क्योंकि देखिए जो childhood होता है, जो बच्चा होता है, उसके अंदर उतनी समझ नहीं होती, लेकिन एडल्ट के अंदर समझ होने लगती है, मतलब वो एडल्ट हो गया तो उसके अंदर थॉट्स आने लगे, ठीक है, अलग-अलग प्रकार के थॉट्स प्रोड्यूस होने लगे, उसके अनुसार वो काम करने लगा, ठीक है। But my own and my alone, ठीक है, और मैं उस समय अकेला हो गया, तो तब तो मेरा जो अम, कहना चाहिए कि childhood नहीं चला गया, वो दिन तो नहीं था, वॉर that the day, वो दिन तो नहीं था। फिर बोलते हैं फोर्थ स्टैंजा में where did my childhood go, कहाँ गया मेरा बचपन, कहाँ गया मेरा childhood. पोएट भी पूछ रहे हैं, अभी इनको पता नहीं चला है। It went to some forgotten place, ठीक है, कहाँ चला गया मेरा childhood, तो इसका मतलब यहाँ पे हुआ when it went to some forgotten place, हाँ मेरा childhood वहां गया जिस जगह से मैं uh, मतलब भूल गया हूँ, ठीक है, मतलब जो चीजें हैं मैं जहां से चीजों को भूल गया उसी दिन से मेरा जो बचपन है वो क्या हो गया, चला गया, ठीक है। That hidden in at infant face, ठीक है, ठीक है, तो इसका मतलब ये हुआ कि अम, जो childhood किसी बच्चे के जैसे इन्फेंट फेस की में छुप गया हो, मतलब उसका जो childhood है, जैसे जब तक वो बच्चा था तो उसके अंदर childhood था, बचपना काम करता था, पानी फैलाना, दीवार में अ, पानी फैलाना, ठीक है, और नहाने से मना करना, ठीक है। अब वही जो जो उसका कहना चाहिए childhood है वो किसी एक इन्फेंट मतलब नवजात शिशु के अंदर उसके फेस में छुप गया है, ठीक है। मतलब जो उसका जब वो बड़ा हो गया तो उसका जो childhood है, जो उसका बचपना है, वो किसी दूसरे बच्चे के अंदर क्या हो गया, ट्रांसफर हो गया। अब जाके पोएट को फोर्थ स्टेंजा में पता चला कि उसका जो आ, कहना चाहिए कि जो childhood है वो किसी इन्फेंट बच्चे के फेस में जाके छुप गया। That's all I know, ठीक है, that's all I know मतलब मैं सब जानता हूँ। अब ये पोएट को सब जानकारी हो गई भैया कि कहाँ गया उसका childhood, ठीक है। तो इस तरह से ये पोएम आपकी क्या होती है, समाप्त होती है।
इसमें कुछ मैं लिटरेरी डिवाइसेस आपको बता देता हूँ, अगर होंगी तो मैं आपको बता देता हूँ। लिटरेरी डिवाइसेस जो हैं इंपॉर्टेंट हैं आपके एग्जाम के लिए, ठीक है, और वहाँ से क्वेश्चन जनरेट हो सकते हैं। बाकी टेस्ट सीरीज जो है आपकी एमसीक्यू, उसका क्ला-, उसकी क्लास नेक्स्ट अलग से होगी, उस पर हम अलग से बात करेंगे, ठीक है। सो यहाँ पे डियर स्टूडेंट्स कोई भी, अम, लिटरेरी डिवाइस का विशेष यूज नहीं किया गया है, ठीक है। सो अपन लोग अगर लिटरेरी डिवाइस के एक आध क्वेश्चन होंगे तो टेस्ट सीरीज में देखेंगे, ठीक है। तो एमसीक्यू वाले सेशन पे आप लोग ज्वाइन कीजिए। तो इस क्लास में इतना ही, थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you for watching dear students.